प्रतीक के साथ हुई नेहा और करन की फाई कैप्टन पर घरवालों ने किया हला बोल बिग बॉस OTT में कैप्टन पर हला बोल होते हुए दिखाई दिया है दरहल निशान्त और नेहा भसीन की बीच आपस में बहस हो रही थी और बीच में प्रतीक आ गए तो इस दौरान परतीक और नेहा के बीच जम कर बहस हुई बहस इतनी बढ़ गई कि नेहा ने परतीक पर चड़ाई कर दी नेहा परतीक के करीब आकर उंगली दिखाकर बात कर ने लगी प्रतीक ने पीछे हटते हुए कहा कि नेहा आप क्या कर रही है इस बीच करणनाथ बीच बचाओ के लिए आ गए और प्रतीक से ये कहने लगे कि जब नेहा और निचानत में बहस हो रही है तो तुम्हें बीच में कूदने की क्या जरूरत थी तुम गलत कर रहे हो वहीं प्रतीक ने करणनात से सवाल किया कि अब मेरे और नेहा के बीच बात हो रही है तो तुम बीच में क्यों कूद रहे हो क्या तुम सही कर रहे हो मुझे तो तुम गलत कह रहे हो लेकिन वही चीज तुम खुद भी कर रहे हो और तुम अपने आपको सही भी ठहरा रहे हो और ये बता रहे हो कि मैंने किया है इसलिए तुम भी वही कर रहे हो हलाकि इस मामले को शांत करते हुए प्रतीक ने बाद में जाकर नेहा भसीन से माफी मांग ली और ये कहा कि अगर मेरी बाते आपको बुरी लगी हो तो मैं उसके लिए आपसे सौरी कहता हूँ मेरा मतलब आपका दिल दुखाने के लिए नहीं था मेरे मन में कुछ बात आई तो मैंने उसे तुरंथ रख दिया और यही मेरा रवया है मैं ऐसा ही करता हूँ ऐसे में यह कहा जा सकता है कि जिस तरह से माहौल बिग बॉस OTT में दिखाई दे रहा है उसे देख कर यह लग रहा है कि घरवालों ने कैप्टन पर हला बोल किया है टीवी और इंटर्टेन्मेंट से जुड़ी इसी तरह के खबरें लगातार पाने के लिए आप जुड़े रहे हमारे चैनल से और अपनी प्रतिक्रिया कमेंट्स के जरीए हम तक जरूर पहुचाएं